करीन कपूर का बहन करिश्मा कपूर की परस्नल लाइफ को लेकर बड़ा खुलासा ये खुलासा की बहुद बढ़ी फैमिले से आती है और इस फैमिली से होने के बावजूर जब इस तरह की बात बात को करती है, तो सोचने में तो आता ही है करीन कापूर, करिश्मा कापूर के साथ एक अच्छी bond शेयर करती है दोनों ही बेहने film अकसिस रही है लेकिन competition ज необход बात किसी में नहीं रही है दोनों इंडूस्री के बहुत इसत करती है करिश्मा ने जब अपने career की शुरुआ की थी तब उनके उपर काफी pressure था करिश्मा की फैमिली उनके अगेंस थी लेकिन मा बबीता चाहती थी करिश्मा फिल्मों में काम करे क्योंकि उनकी मदर रंधीर कपूर से अलग होगे थी और फैमिली चलाने को लेकर इंकम जरूरत थी ऐसे में करिश्मा को बहुत यंग एज में ही इंडस्ट्री में काम करना पड़ा करिश्मा के एक यंग एज में इंडस्ट्री में डेब्यू करने पर दी करीना ने एक एजव्यू में खुलासा किया था कि जब करिश्मा इंडस्ट्री में नहीं नहीं थी जब वो डेब्यू कर रही थी तब हमें हमारे परिवार में बिलकुल भी सपोर्ट नहीं किया राजकपूर जैसे शो मैन की फैमिली से होने के बावजूद अंकल चाचा सब स्टार्ट होने के बावजूद करीना कपूर के ये बयान करिश्मा को लेकर चौका देने वाले थे क्योंकि इस बैनर ने कई सारे आक्टर्स को चांस लिया है ऐसे में खुद के फैमिली मेंबर्स को ही सपोर्ट ना करना चौका तो देता ही है करीना ने कहा कि करिश्मा के साथ कोई ही नहीं था बस मैं और मेरी मदर बवीता थी करीना ने कहा कि मैंने मेरी बहन और मेरी मदर को स्ट्रगल करते हुए देखा है करीना ने कहा कि मैंने करिश्मा को फूट फूट कर रोते हुए ये कहते हुए सुना है कि मुझे मेरा परिवार आगे नहीं बढ़ने देगा ये मेरे करियर में रुकावत बनेंगे और दखल अंदाजी देंगे लेकिन इन सब रुकावत के बावजूर करिश्मा कपूर ने इंडस्री में बड़ा नाम खमाया हाँ ये बात अलग है कि जिस मदर ने करियर में सपोर्ट किया वही मदर आगे चलके उनके करियर में सबसे बड़ा रोड़ा बनी करिश्मा को जब कभी कोई प्रेडियूसर अप्रोच करता तो बवीता की अन्रियालिस्टिक शर्तों के कारण करिश्मा ने बहुत सारा काम खोया और कहते हैं कि अभिशिक बच्चन के साथ उनकी सगाई भी मदर के इंटरफेरेंस के कारण ही जूती